गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में लीटर और मिलीलीटर के बारे में बताया था, तो आज मैं आपको स्टोरी सम सॉल्व करना सिखाऊंगी। आपके जो बुक का एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज एट जी, उसमें जो स्टोरी सम्स है उसके कुछ सम्स आज मैं आपको सॉल्व करना सिखाऊंगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। तो पहले हम स्टोरी सम्स को पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर सॉल्व करेंगे। तो यहाँ देखिए, A shopkeeper has 100 meter cloth in his shop. He sells 35 meter 35 centimeter in one day. How much cloth is left in the shop now? तो यहाँ क्या बोला जा रहा है कि एक शॉपकीपर है, उसके पास 100 मीटर क्लॉथ है, 100 मीटर कपड़ा है उसके शॉप में। उस कपड़े में से 100 मीटर कपड़े में से उसने 35 मीटर 35 सेंटीमीटर क्लॉथ जो है वो सेल कर दिया एक दिन, ठीक है, बेच दिया। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है how much cloth is left in the shop now. तो उसके शॉप में कितना क्लॉथ बच गया। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, उसके पास टोटल क्लॉथ है 100 मीटर, उसमें से शॉपकीपर ने कितना सेल किया, कितना बेचा, 35 मीटर 35 सेंटीमीटर। तो उसके पास बेचने के पास, बेचने के बाद उसके पास कितना क्लॉथ बचा, कितना कपड़ा बचा। तो ये हमें लेंथ फाइंड करना है कि कितना लेंथ बच गया उसके पास कपड़े का। तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस करेंगे। टोटल में से जितना उसने सेल किया क्लॉथ उतना हम माइनस कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा कि कितना लेंथ क्लॉथ का उसके पास बचा उसके शॉप में, ठीक है। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं। यहाँ मैंने स्टेटमेंट पहले से लिख के रखा है। Total length of cloth in the shop, total कितना क्लॉथ था उसके शॉप में, 100 मीटर। तो हम यहाँ लिखेंगे 100 मीटर। नेक्स्ट है लेंथ ऑफ क्लॉथ सोल्ड, कितना उस शॉपकीपर ने सेल किया क्लॉथ, 35 मीटर 35 सेंटीमीटर, 35 मीटर एंड 35 सेंटीमीटर, इतना उसने सेल कर दिया क्लॉथ। तो यहाँ हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हम यहाँ पे नीचे करेंगे सब्ट्रैक्ट, यहाँ पे हमारा स्पेस नहीं है इसीलिए, और हमारा क्लियर भी रहेगा। तो मीटर सेंटीमीटर पहले हमने यूनिट लिख लिया, अब हम यहाँ नंबर्स इसके नीचे लिखेंगे, फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे।
तो यहाँ देखिए हमें टोटल लेंथ ऑफ क्लॉथ में से length of cloth sold minus करना है। तो पहले हम टोटल लेंथ ऑफ क्लॉथ लिखेंगे, हंड्रेड मीटर, मीटर में है तो हंड्रेड मीटर के नीचे आएगा, और ये सिर्फ हंड्रेड मीटर है, सेंटीमीटर इसका नहीं है, तो सेंटीमीटर में हम क्या देंगे, टू ज़ीरो लगाएँगे। ठीक है, सेंटीमीटर में दो ज़ीरो हमने क्यों लगाया, क्योंकि मैंने बताया था कि सेंटीमीटर में हम टू डिजिट तक के नंबर्स लिख सकते हैं। तो यहाँ मीटर में का नंबर दिया हुआ है, सेंटीमीटर का नहीं, तो सेंटीमीटर में हम ज़ीरो देंगे। फिर हमें क्या माइनस करना है, length of cloth sold, thirty, thirty five metre, thirty five centimetre. तो मीटर का हम मीटर के नीचे लिखेंगे थर्टी फाइव यहाँ, और सेंटीमीटर में जो है थर्टी फाइव वो यहाँ लिखेंगे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट, माइनस। तो आपको माइनस करना आता है, उसी तरीके से हम करेंगे यहाँ पे। ज़ीरो माइनस फाइव होगा नहीं क्योंकि फाइव बड़ा है और ज़ीरो छोटा है, तो हम क्या करेंगे, बोरो लेंगे। बोरो बगल से लेंगे तो यहाँ पे भी ज़ीरो है, ये भी इससे बोरो लेगा, यहाँ भी ज़ीरो है, यहाँ भी ज़ीरो है, तो हम कहाँ से बोरो लेंगे, यहाँ से, ये वन। ठीक है, तो यहाँ वन से लेंगे, ये वन हमारा कट हुआ, यहाँ ज़ीरो हुआ, ये हमारा टेन हो गया, यहाँ वन आया, फिर ये इसको देगा तो ये हो जाएगा हमारा नाइन और ये टेन। अब ये इससे बोरो लेगा तो यहाँ हो जाएगा फिर से नाइन और यहाँ टेन। अब ये, अब ये इससे फिर बोरो लेगा क्योंकि ये टेन हो गया है, तो ये इसको वन देगा तो यहाँ हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा हमारा टेन। अब हम माइनस कर सकते हैं, ten minus five five, nine minus three six, nine minus five four, nine minus three six. यहाँ ज़ीरो है तो कुछ भी नहीं, तो ये हमारा आया आंसर। अब हम यहाँ पे यूनिट लिख देंगे, सिक्सटी फोर ये मीटर है, sixty four metre and sixty five centimetre, ये आंसर हो गया। अब हम इसका स्टेटमेंट लिख देंगे, ये हमारा आंसर क्या आया, how much cloth is left in the shop now, ये है। तो इसका हम स्टेटमेंट क्या लिखेंगे, length of cloth left, length of cloth left in the shop. कितना बचा है हमारा, कितना क्लॉथ बचा है, ये जो आंसर है वही है, is equal to Sixty four metre sixty five centimetre. ये हमारा हो गया आंसर। तो इसी तरीके से हम नेक्स्ट भी स्टोरी हम सॉल्व करेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। A fruit seller sold 15 kg 375 gram of mangoes in the morning and 12 kg 750 gram of mangoes in the evening. What was the weight of mangoes sold in a day? तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक फ्रूट सेलर था, ठीक है, एक फ्रूट फल बेचने वाला है, उसने मैंगोस बेचा, मैंगोस सेल किया। मॉर्निंग में उसने सुबह में 15 K G three seventy five gram mangoes sell किया और उसी दिन शाम में उसने इवनिंग में 12 K G seven fifty gram of mangoes sell किया। तो यहाँ पे हमें ये पूछा जा रहा है what was the weight of mangoes sold in a day. तो हमें यहाँ पे फाइंड करना है कि उस फ्रूट सेलर ने मॉर्निंग और इवनिंग दोनों मिला के कितना मैंगोज, कितना वेट ऑफ मैंगोज उसने सेल किया, ठीक है, उस दिन उसने कितना मैंगोज सेल किया। तो यहाँ हमें ये फाइंड करना है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, जितना वेट ऑफ मैंगोज मॉर्निंग में उसने सेल किया और जितना वेट ऑफ मैंगोज इवनिंग में उसने सेल किया फ्रूट सेलर ने, उसे हम दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है। ऐड करने के बाद हमारा टोटल वेट ऑफ मैंगोज आ जाएगा कि उसने उस एक दिन उसने उस दिन कितना वेट ऑफ मैंगोज सेल किया। तो यहाँ हम ऐड करेंगे। तो यहाँ देखिए पहले से मैंने ये स्टेटमेंट लिख के रखा है, weight of mangoes sold in the morning. तो मॉर्निंग में कितने वेट ऑफ मैंगोज उसने सेल किए, 15 के जी थ्री सेवेंटी फाइव ग्राम। तो यहाँ हम लिखेंगे 15 K G three seventy five gram. Next statement है हमारा weight of mangoes sold in the evening. अब उसने इवनिंग में कितने मैंगोज सोल्ड किए, कितने वेट, 12 के जी सेवन फिफ्टी ग्राम। तो यहाँ पे भी हम लिखेंगे 12 के जी सेवन फिफ्टी ग्राम। तो यहाँ पे हमने वेट तो लिख दिया मैंगोज का मॉर्निंग में और इवनिंग में जितना उसने सेल किया। अब हमें क्या करना है, ऐड करना है, तब हमें पता चलेगा कि टोटल वेट ऑफ मैंगोज उस, उसने कितना सेल किया उस दिन। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो पहले हम केजी और ग्राम जो यूनिट है वो लिख लेंगे, केजी एंड ग्राम। अब हमें ऐड करना है। तो यहाँ देखिए फर्स्ट जो मॉर्निंग में उसने सेल किया वो हम लिखेंगे। तो यहाँ 15 के जी थ्री सेवेंटी फाइव ग्राम, तो केजी का केजी के नीचे में लिखेंगे, केजी में है हमारा 15 और ग्राम में है 375 ग्राम। अब हमें इसे ऐड करना है, इवनिंग में उसने कितने मैंगोज सेल किए, केजी में है हमारा ट्वेल्व, तो हम केजी के नीचे लिखेंगे, और ग्राम में है सेवन फिफ्टी ग्राम, तो हम ग्राम के यूनिट के नीचे लिखेंगे। अब हमें ऐड करना है तो ऐड कर देंगे, प्लस का साइन देंगे। Five plus zero five, seven plus five twelve, twelve का हम टू लिखेंगे, one carry over. One plus three four, four plus seven eleven, eleven का हम वन लिखेंगे और वन हमारा यहाँ कैरी ओवर। हमने यहाँ कैरी ओवर क्यों किया? क्योंकि ग्राम में थ्री डिजिट तक के नंबर्स होते हैं, अगर हम ये वन यहाँ लिख देते तो फोर डिजिट हो जाता ये नंबर, इसलिए वन यहाँ carry over. One plus five six, six plus two eight, one plus one two, तो ये हमने ऐड किया। अब हम यूनिट लिख लेंगे। ट्वेंटी एट ये केजी है, twenty eight K G one twenty five gram, तो ये हमारा आंसर आया। तो ये हमारा आंसर क्या आया, हमने क्या फाइंड किया ये total weight of mangoes sold in a day. तो हम ये स्टेटमेंट लिखेंगे यहाँ पे, total weight of mangoes, weight of mangoes sold in a day. कितने वेट ऑफ मैंगोज टोटल हुए? Twenty eight K G, twenty eight K G one twenty five gram. तो ये हमारा आंसर आया। तो इस तरीके से हम स्टेटमेंट भी लिख देंगे आंसर का। तो इसी तरीके से हम नेक्स्ट स्टोरी सम्स भी सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट स्टोरी सम हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, there is one litre two fifty millilitre of milk in each pot, how much milk will be there in nine such pots. जा रहा है कि एक पॉट में, ईच मीन्स वन, तो एक पॉट में one litre two fifty millilitre of milk है, ठीक है। और हमें यहाँ पे फाइंड करना है कि नाइन पॉट्स में कितने मिल्क होंगे। तो यहाँ पे जब एक पॉट का कैपेसिटी दिया हुआ है कि एक पॉट में इतने कैपेसिटी के मिल्क आ सकते हैं, तो नाइन पॉट्स में कितने कैपेसिटी के मिल्क आ सकते हैं, तो हमें ये फाइंड करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा एक पॉट के बारे में इंफॉर्मेशन दिया है और हमें नाइन पॉट्स का फाइंड करना है। कम का दिया है, ज़्यादा का हमें फाइंड करना है। तो जब कम का दिया है ज़्यादा का फाइंड करना होता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा है मैंने पहले से, quantity of milk in one pot. यहाँ पे एक पॉट का क्वांटिटी दिया हुआ है, क्या है, one litre two fifty millilitre. तो हम यहाँ लिखेंगे one litre two fifty millilitre.
नंबर ऑफ़ पॉट्स कितने पॉट है? नाइन। तो हमें नाइन पॉट्स का फाइंड करना है। तो हमने लिख दिया नंबर ऑफ़ पॉट्स नाइन। अब हमें क्या करना है? मल्टीप्लाई। तो हम मल्टीप्लाई करने से पहले ये जो यूनिट है लीटर मिलीलीटर वो लिख लेंगे, लीटर एंड मिलीलीटर। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो लीटर में क्या है? वन है, उसके नीचे लिखते जाएँगे। मिलीलीटर में टू फिफ्टी और हमें मल्टीप्लाई किससे करना है? नाइन से। यहाँ मल्टीप्लाई का साइन, मल्टीप्लाई बाई नाइन। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हम नाइन का टेबल पढ़ेंगे। नाइन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का हम क्या लिखेंगे? फाइव और फोर कैरी ओवर। नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन प्लस फोर ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू का हम टू लिखेंगे और टू हमारा यहाँ कैरी ओवर। यहाँ हमने टू कैरी ओवर क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे अगर हम लिखते ये टू तो ये फोर डिजिट के नंबर हो जाते, तो मिलीलीटर में हम थ्री डिजिट तक के नंबर्स लिखते हैं, इसीलिए हमने यहाँ कैरी ओवर किया। अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन वन ज़ा nine, nine plus two eleven, तो इलेवन का हम इलेवन लिख देंगे क्योंकि यहाँ कोई नंबर नहीं है जिसमें हम कैरी ओवर करें। ये हो गया हमारा आंसर। अब हम लिखेंगे unit, eleven litre two fifty millilitre. तो ये हो गया हमारा आंसर। लेकिन हमने ये क्या फाइंड किया? ये हमने फाइंड किया कि नाइन पॉट्स में कितने कैपेसिटी ऑफ मिल्क आएँगे। तो ये इतने कैपेसिटी ऑफ मिल्क जो है वो नाइन पॉट्स में आएँगे। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे statement, total quantity, total quantity of milk in nine pots is equal to 11 litre 250 millilitre. तो कितने क्वांटिटी ऑफ मिल्क आएँगे नाइन पॉट्स में? 11 लीटर 250 मिलीलीटर। ये हमारा आंसर है। सो स्टूडेंट्स, I hope कि आपको ये स्टोरी सम समझ में आया है। सो, इससे रिलेटेड जो आपको एक्सरसाइज मिलेगी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, आप उसको इसी तरीके से स्टेटमेंट राइट करके सॉल्व करोगे। और आप स्टेटमेंट बहुत से तरीके से हो सकते हैं, हम किसी और तरीके से भी लिख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने लिखा है आप वही स्टेटमेंट लिखो। बहुत तरीके से हम लिख सकते हैं स्टेटमेंट, तो आप उस तरीके से भी लिख सकते हो। Thank you.